सब्सक्राइब फूर वीडियोज वीडियोज को सर्च कर सकते हैं डीटेल में मैंने उनको वहाँ पर समझाय हुए तो बच्चो लाइब लेक्चर में मैंने आपको क्या करवाय था मैंने आपको कनवैक्स लेंस और कंकेव लेंस करवाय था ठीक है अब इसी चीज़ को आगे रेके जाते हुए जैसे हमने mirror के अंदर बचो mirror formula किया था वैसी आज हम जो है lens formula करने जा रहे है lens formula जो है काफी important topic है बचो इस ray optics के अंदर especially reflection of light के अंदर क्यों गोर्णों में क्योंकि इसके अंदर conceptual question या numerical question हमारा बनता ही बनता है बचो lens formula और lens formula के अंदर हमारे पास दो cases बनेंगे बचो एक है convex lens के लिए और एक है concave lens के लिए तो जादा time लेते हुए आज का topic हम start करते है तो देखिए बचो mirror formula क्या है हमारे पास mirror formula हमारे कहता है कि 1 by f is equal to 1 by v plus 1 by u lens formula क्या कहता बचो 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u ठीक है बच्चे क्या करते हैं जब numerical करते हैं तो बच्चो क्या confusion होती हैं को कि plus के लिए माइस के लिए माइस के लिए प्लस भी देते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है जब हमने चैटर की इंट्रोड़क्शन करी थी बच्चों कि कि जब हम topic करते हैं मतलब हम जो start करते हैं सुलेबस पसे पहले क्या था है mirror formula तो mirror formula के लिए हम याद रखेंगे कि हमें plus लगाना है clear बात और last में mirror formula के बाद हमारा reflection of right part रखता है मतलब lens formula और lens formula के लिए हम क्या use करेंगे यहाँ पर minus use करेंगे अब यह formula कैसे आया यह भी paper में आपके आ सकता है मतलब derivation इसके आ सकती है तो इसको हम करते हैं तो आप समद कि होंगे basically lens formula क्या करता है बच्चों object distance image distance और focal length के बीच में relation establish करता है ठीक है तो हम यहाँ पर करते हैं बच्चों lens formula तो lens formula जो मैं आपको करवाँगा वो 2 cases के लिए बच्चों मलब 2 lens के लिए एक है convex lens और एक हमारे पास है concave lens अगर हमें एक समझ आ जाए बच्चों तो दूसरा automatically answer निकल जाएगा ठीक है उसमें दीकर समय नहीं होने मली और convex lens में बच्चों दो case करना होगा हम आपको एक है real image के लिए मलब हम जो है lens formula बच्चों यह वड़ा formula ट्राइब करेंगे for the real image and for the virtual image also और आपको पता है कि concave lens में हमेशा कैसी बनती है virtual बनती है तो इसके दिए तो हमारे पास एक ही रहने वाला है इसकली करने क्या जाएं तो देखें जाएं तो सबसे पहले हैडिक डाली किये कि derivation of lens formula using convex lens और image कैसे बनती है बच्चों रियर इमेज तो मैं convex lens के लिए lens formula ड्राइब कर रहे जा रहा हूँ रियर इमेज खीक है देखें द्याम से यह हमारे पास एक convex lens है यह हमारे पास बच्चों अपर्टियर होगा इसका यह हमारे पास क्या होगा आप अप्टिकल सेंटर और से डिरोक्त कर दो यह हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस यह f1 2 f1 यह बच्चों होगे हमारे पास f2 और यह हमारे पास है 2 f2 ठीक है माले जिए object का पढ़ा हुआ बच्चों चलो माले ते है object हमारा पढ़ा हुआ f1 और 2 f1 के in between तो यह हमारे पास object पढ़ा हुआ है a a b तो एक रे हमारे पास गई बच्चों प्रिंसिपल एक्सिस तो हमें पता यह कहां से पास होगी second focus से पास हो जाएगी and it will go like this ठीक है दूसरी रे है पच्चों जो optical center से जाएगी और बिना कोई division के वह सीधी चली जाएगी जहां पर यह दोनों की दोनों race मिलेंगी वहां पर क्या बन जाएगी image बन जाएगी a dash b dash आपको बता है यह already cases आप जो है कर चुके बच्चों की image कैसे मिलने वाली है magnified मिलने वाली है enlarged मिलने वाली है और inverted मिलने वाली है और real मिलने वाली है क्योंकि reflection के बाद जो race है सच्च मिली है बस यह चीज़ आपको जाएगी बच्चों और हम क्या करते हैं इस point को हम यहाँ पर नाम देते हैं मालेगी इस point का नाम रग दिया हमने end point तो देखें आपक B-O और A-B-O ट्रेंगल A-B-O बेटा दोनों के दोनों को ट्रेंगल कैसे हैं similar triangles है अगर दोनों के दोनों similar triangles हैं तो हम similar triangle की प्रोपिटी का राज़ते हैं height by height A-B-divide by A-B is equal to base by base ठीक है यह हमने वाज़ी equation यों पर बाद सिमिलेर अगर हम यहाँ पर देखें बच्चों triangle A-B-F2 यह triangle चाहिए दरा आपको A-B-F2 and triangle M-O-F2 M-O-F2 तो यह दोनों के दोनों triangle भी कैसे हैं बच्चों similar triangles है अगर यह भी similar triangles है तो यहाँ भी हम क्या प्रोपिटी दिखा सकते हैं जो हमने equation 1 के दिखाई थी कुमसी height by height तो height by height क्या पर देखें अब यहाँ पर देखें देखो अच्चों A-B-F2 को तो मैं as it is रहे देता हूँ अब यहां तर देखो M-O जो है M-O basically किसके परापर है A-B के परापर तो इस equation के अंदर मैं M-O की जागा क्या देखता हूँ A-B is equals to इसको मैं as it is रहे देता हूँ B-F2 किवाइब बाइब बाइब ओ और इसको मैंने क्या माननी बच्चों equation 2 आप देखो यहाँ क्या है equation 1 के अंदर A-B divided by AB equation 2 के अंदर भी क्या है बच्चो A-B divided by AB तो दोनों इक्वेशन को मैं क्या कर सकता हूँ Equate कर सकता हूँ मतलब compare कर सकता हूँ तो अब आप लिखे compare या equation 1 & 2 तो दोनों को जो इत्वेट करेंगे बच्चों क्या निवाल है B-O B-O B-Divide by OB is equals to यह हमारे पास्ता हो गया B-S2 डिवाइब वाइब ओ एस्टू ठीक है यहां तर पीड़े हो गांद आप देखो बच्चों नहीं से O-B- O-B-D, अब देखो बच्चों जहाना सकना यह मेरे पास क्या है आपको करना इचान करवाई थी और यह जो है उब्जेक्ट के डिस्टैंस को किसे डिलोड करेंगे हम वी से, ठीक है तो O-B-Lash को देखे अगरा हो, O-B-Lash बिसिकली क्या है, इमेज का डिस्टैंस और इमेज का डिस्टैंस को हम क्या रहेंगे बच्चों, V से डिलोड करें और राइट साइड में इसलिए यहां पर तल देते हैं, V ली देते हैं, डिवाइड बाइ ओवी, अब O-B देखो काम पर है, यह रहें देखो, O-B, O-B कहा पर है, बच्चों, क्या डिक है यह जो है, और क्या डिस्टैंस को 90, क्या डिक है लिए यह थी माइनस यू, इस इक तो इसका वतलब मैं B-F2 की जगार क्यान सकता हूं बच्छों O-B--O-F2 डिवाइड वाइड ओए यहाद है प्लियर हो ठीक है अब इसका वतलब O-B- O-B- मेरा किसके बराबर है V के बराबर तो मैंने यहाँ आपर निदिया V इसके बराबर है बच्छों और आपको बता है फोकल रहें हमेशा कंवेक्स लेंज की कैसी देनी है बाइक कोस्टिव देनी है यह मैंने आपको लाग्ट लेक्शे में प्रता रहा है और O-F2 निचे डिवाइड हो क्या देगा F आ देगा इस तीनों को वी यू एफ से डिवाइड करता हूं तो में पास इक्वेशन क्या ने वाइड है बच्छों 1 by F is equal to 1 by V minus 1 by U यह डूँ आएड़ी देखो VF से VF क्या हो गया cancel हो गया यहां कर VU से VU क्या हो गया अच्यों cancel हो गया यहां से UF से UF क्या हो गया cancel हो गया तो क्या करा मैं ख़िए इस वाले 1 माइस माले को उधर ले गया तो 1 by F और इस वाले को उतर ले गया तो ये देखो हमने क्या करा हमने कलवेक्स लेंस की हैंप से लेंस फॉर्मॉला ड्राइब कर दिया मनद वी यू एफ के बीच में रिलेशन एक्टाबिश कर दिया बट कौन से के लिए बच्चों रियल इमेज के लिए तो इसी का आपने ध्यारतन है कि यहां पर देखो कि ओर यहां पर माइनस आजाएगा बलगो आपको रिजर्ट पहले जी बता हो राची है कि माइनस आना है ठीक है और यह कैसे करा पूसी तर यह आई हो आपको समझ आता होगा अब उसके बाद क्या है अगर मैं इसी के अंदर बच्चों बैजिफिकेशन इकालता हो थिक है अगर मैं कनवाइक स्के लिए इस ओने को फोन्दा क्या होता है यह मिनरश दर भी पढ़ा वच्चों मैपनिफबिकेशन क्या होता है height of the image aint बच्छों इसका सब्सक्राइब करता हूँ है इसका इसका लोड करता हूँ अप्रिंसिपल अंप्रिंसिपल एकिस से उपर वाली हाइड टैसे प्लस है इस इक वस्टू बी डेश को बच्छो बी डेश को क्या है हमारे पास यह ज्यांसे यह इमेज का डिश्टेंस है और राइट सैड में से कहले हैं कि प्लस वी डिवाइड बाइब बी ओ बी ओ को मैं रिखेंगे माइनस यू तो देखिए माइनस माइनस तो कैंसल आप हो क्या तो आप पास क्या आगा हो चो एक डैश वाइच इस इक वाइच इस इक वाइच तो यह हमारा जो है में जाता है मैंनिस्केशन का फॉर्मुला बन जाता है रिखना या सिंपल बोले फॉर्टी लेंस तो मेंनिस्केशन का फॉर्मॉला क्या होता है आपको ध्यान अगनी है तो मीर करता हूं कि आपको प्रोपर्ली क्लियर होगी होगी ठीक है अब यही चीज जो है करेंगे जो लेंस फॉर्मुला अगें करते हैं बट अब जो हम ट्राइब करेंगे बच्छों किसके लिए करेंगे वर्चोल इमेज करेंगे और आपको यह चीज पता हुना चाहिए कि वर्चोल इमेज का बनती है जब हमारा ओब्जेक्ट है वह फर्स्ट फॉर्क्रस और ओप्टिक असांफर की इन बिट्वीन बनेगा ठीक है तो चलो उसको मैं आपको ड्रो कर देता हूं ठीक है फिर मैं आपको बता देता हूं कि आ कीजल माने आपको से रिया इंच क्यूंक करना है वह किस के लिए निए निए करना व्यक्राइब करना है फ़ोड़कम आपको अलो यह कुला है अज़ो है यह थी नहीं कर दो हूं अचे यह अच्ट कि पेपर में आपको वर्चोल इमेज के लिए आसकता है और में इसकर ये हमारे पास होगा और ये वर्ट्र इमेज कब बनेगी जब और जलॉपकर्टस धिखर के इंब Вिट्मिन तो एक ने विए बस पास होगी गए बच्छो पर अगर मैं इस रे को पीशे की तरफ एक्स्टेंड करता हूँ बच्चों तो यह यहां मारी जे बहिए करी जाकर मिल दीगे तो जहां पर यह मिलेंगी बच्चों आपर क्या मैं जाएगी इमेज एड़ेश बीड़ेश और आपको पता है कि यह तो हमारा पास क्या होगा आप यह तो अमने आपी प्रिफेस केस मिलें जे और सेम डेरिवेशन को एज एड़ेश रपीट करोंगे और चैक करना कि यह रिजट आ रहा है कि नहीं आ रहा है आप क्या देखोगे कि सेम रिजर्ट आने वाला है, सेम वही ट्रेंगल्स लेने के पे, सेम वही प्रॉप्टी अप्लाई करने पे, सेम दोनों एक्वेशन को कंपेर करने पे बट में आपको डाइगराम बदाना आना चीए, ठीक है, और यह जो है एक्वेशन ध्यान ना कि बच्चों कि लेन्स फोरॉप्टा जो है, कर्वेक्स लेन्स के लिए, एक्जामियर ने किसके लिए पूछा, रियल इमेच के लिए या फिल वर्चिल इमेच के लिए, इसका आ रहे हैंगे, ठीक है, उसका बिसकी लिए डाइगराम आपको आना चीए, पूर्शी जार बच्चों सेम है, तो यहां पर रिताओंगा आपके लिए इस निए इस वर्चुल, कोकि आपको पता है कि हमेचा इमेच कैसी बनती है, वर्चुल इस बनती है, तो देखे, यह हमार पास कन्कियेव डैंस है, यह बच्छो, अपर चोर हो गया, तो यह हमारे पास बॉक्टीकल सैंटर, यह हमारे पास फर्स केसा फोककस फश्ट यह वाग्या है, और यह हो गया वर्चो एक रिए और यह हो बनता है, यह कि लिए इस यह पुम्या मिलमेt हatas यह हमने चोंवा, यहां देता हूं बच्छो 2F2 यह हो गया हमारे पास F1 और यह हो गया 2F1 ठीक है इससे कोई फरख नहीं पढ़ आपको ठीक है आप देवो ज्यांत से हमने यहां पर अग्जेक्ट रख दिया बच्छो मालिए यह अग्जेक्ट पढ़ा हुआ ए बी तो एक रे गई तो प्रिं अपर यह दोनों की दोनों रेख देगी वहां क्या बने वाली है इमेश एडैश बी डैश और इसक्वाइट का राव देते हैं M ठीक है और यहां पर देखोगे यह तो है बच्छो F पोकल है दूसरा है यह हमारे पास जो है इमेश का डिश्टेंस है तो V और यह हमारे पास अबजेक्टिव का इसक्वाइट से मजला इसील का आपने जहां रखता है और आप देख सकते हो सेंग वही ट्रेंगल लगाने है बच्छो वही दो ट्रेंगल लगाओगे लगाओगी उसी ब्लेट रेंगल प्रोप्रोप्रटी लगाने के बाद फिर दुवारे एकुशिन करते हुए जब बच्छो आपने जब करनी है तो यह चीज जानती है कि जो आप फोकल लेंज की वैल्यों होगे बच्छो क्या लेंगे नेग्टिल लेके चलेंगे तो देखो में रिजर्ट क्या आने माला दुबारा सेम होगी आने माला है वान बाई एफ इक्वोश टो वा अब देखें तो आपको समझागे होगी कि सेम वही ट्रेंगल लगाने है वही दो ट्रेंगल प्रोफ्टी बनने वाली है तो इसी का आपने खुड़ा सा ध्यान रखना बच्छो तो आपको लगता है कि आपसे आंसर नहीं निकल पा रहा है मतलब यह जो है इक्वेशन नही अब यहां पर तर्वाने जारों आपको कि फोर्मुला मना निकाने जारे है किस तर्म्स में वाच्छो यू एडएफ की तर्म्स में तो देखो जांसे हमने अभी जो है लैस फर्मुला पना रहे तो 1 by S एको टू 1 by V माइडस माल यू अगर बच्छो मैं दोनों तरफ यू से मल्टिमिलाई करता हूं तो क्या आएका यू बाइध यू बाइध बई वाइन और अगर मैं यास की और दो यू बाइध वी इस इक्वर टू क्या मैं बच्छो वन प्लस यू बाइध यह फिर मैं अगर मैं इसको रिवर्स करूं तो क्या आएगा बच्छो वी बाई यू इस इक्वर्स टू एफ अपोन एफ फ्लस यू और हमें पता है कि वी बाई बेसिकली किसके एक्वल है अगर मैंने क्या किया मैंने क्या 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 करेंगे वी से मल्टिप्राइब कर देंगे और जब हम इसको निकाल कर देखेंगे बच्छो तो हमारा जो फोर्मूला आने वाला है वी बाई यू इस इक्वर स्टू एफ माइनर्स वी बाई एस तो यह कुछ फोर्मूले है जो आपको अच्छे से पता हुआ अच्छे है तो कि जब मैं इसके नुमेरिकर्स करांगा आपको वच्छो तो आपको यह फोर्मूले ओं तर स्पोर्ट लगा रहे हैं उन्सको आपको यू एन अफ एंड इन टर्मस ओफ ए वी एन एस ठीक है आप कुछ छोटे से जित्रा भी हामने पढ़ा बचो उसके विया पर कुछ छोड़ी बात यह जो आपको ज्यान की है कि जो मैगनिफिकेशन है बचो मरब N की वैल्यू नेगिटिव नेगिटिव एक वैल्यू पोजिटिव होती है फोर वर्चुवल एंड इरेक्ट इमेजिस के वी ठीक है यह दोनों की दोनों चीचे जो है आपको ध्यान रखने है बच्चों और बच्चों क्या ध्यान रखना आपको और यह भी ध्यान रखना है कि अगर M greater than 1 है तो इसका मतलब जो अब्जेक्ट की हाइट से ठीक है और अगर हमारे पास मेगनिफकेशन जो है बच्चों less than 1 है तो इसका मतलब जो आपको समझ आजाए होगा बच्चों अब जो मेरा next lecture है बच्चों वो आपने बिल्गूल मिस नहीं करना तो वो जो next lecture है वो basically क्य है combination of lenses ठीक है हम lens को combine करके हम क्या करेंगेest कोचे blossom करेंगे lens और mirror को combine करके क्या करेंगे बन्ठों co questions करेंगे तो अगर lecture है वो important lecture है बट वो lecture आपको तभी समझाएगा कि यह जब सब अगर आजका रेक्टर आपको अच्छारा होगा वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और जाह ज्यादा वीडियो को शेर करना थैंक्यू वेरी मच्छ